ओके, ये बहुत ही साधारण सा सर्किट है। मैं आपको इसको बताता हूँ, मैं आपको बताता हूँ कि ये क्यों यूज़फुल है जब हम Arduino को सीख रहे हैं। अगर आपने कभी Arduino के आ, किसी भी कोड को देखा है तो अक्सर आप देखेंगे कि उसके अंदर नंबर 255 का प्रयोग अक्सर देखा जाएगा। तो इस सर्किट के द्वारा हम समझने की कोशिश करेंगे कि ये नंबर बार बार Arduino के codes में क्यों आता है। ओके, और इसका कारण बड़ा ही सरल है, तो मैं आपको इसमें ये बताने की कोशिश करूँगा। तो फ़िलहाल जो सर्किट आप देख रहे हैं वो ये है। इसको हटा लेता हूँ मैं और ये दिखाते हैं। तो ये सर्किट मैंने बनाया हुआ है। यहाँ पर आपको दिखेंगे ये स्विचेस हैं, राइट। ये स्विच जो हैं अभी सभी के सभी ओपन दिखाए गए हैं, यानी कि इस समय बिजली नहीं बहेगी। ओपन मतलब खुला हुआ। जब मैं किसी भी स्विच को बंद करूँगा तो ये कनेक्शन बन जाएगा, ठीक है, और उसको बोलेंगे क्लोज्ड स्विच। जब क्लोज्ड होगा तो बिजली बहेगी, ठीक है। और इसके ऊपर मैंने ये असल में एलईडीज़ दिखाए हैं। मुझे ये डायोड का सिंबल है और एलईडी दर्शाने के लिए मुझे इसमें से ऐसे दिखाना चाहिए था। ओके, ये लाइट निकलने का सिंबल होता है, तो आमतौर पर एलईडी को इस सिंबल से दर्शाते हैं। और एलईडी डायोड है इसलिए मैंने डायोड का सिंबल पहले से बना के रखा था, ठीक है। और यहाँ पे आपको सेल लगाना है और इसको ग्राउंड मैं दिखा रहा हूँ क्योंकि इससे हम ज़ीरो पोटेंशियल मानते हैं, पर ऐसा कुछ नहीं कि इसको ज़मीन में नहीं <laughs> लगाना है, ये बस <laughs> इसको ग्राउंड बोला जाता है। ओके, तो ये आठ स्विचेस हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। ओके, आठ स्विच, आठ एलईडीज़। एक रजिस्टर लगाना है आपको। आपने देखा होगा फर्स्ट वीडियो में मैंने इसके बारे में बताया था कि अगर रजिस्टर नहीं लगाएंगे तो एलईडी जल जाएगी। ओके, कितना रजिस्टर लगाना है वो डिपेंड करता है कितने वोल्ट की बैटरी लगाई है। ओके, और ऑफ कोर्स आपके आपकी एलईडी के ऊपर भी निर्भर करता है। तो मैंने ये स्विच जो दिखाया आपको अभी, ये आठ स्विच, वो सभी आठ के आठ स्विच इसके अंदर हैं। ओके, ये दिख रहा है आपको। ओके, इसको बोलते हैं dip switch, D I P, dip switch. Okay, इसका मतलब dual in line package switch. अब डुअल इन लाइन क्यों है? डुअल मतलब दो। ओके, तो दो क्या है? एक ये साइड है और एक ये साइड है, ये हो गया दो। इन लाइन, ये लाइन में है, ये दोनों लाइनें में है तो इन लाइन हो गया, और स्विच यानी स्विच, तो ये डुअल इनलाइन स्विच हो गया। ये आठ हैं इसके अंदर, इसके अंदर चार हैं, इसके अंदर आठ है, इसके अंदर चार है, और ऐसे दो का भी आता है। तो ये स्विच मैंने इसके अंदर अब लगा दिया है। ठीक है, तो इसको आप ब्रेड बोर्ड में देखिए, ये जो रिज है, बीच में जो रिज है, इस रिज के दोनों तरफ आराम से इसको इसमें डाल सकते हैं। ठीक है, ये इसको दबा दो, चला गया। ऐसे ही मैंने यहाँ पे डाला हुआ है। ओके, तो और बाकी सर्किट आपको मैं इसको लाइट बुझा, एलईडीज़ को बुझाता हूँ, आपको सर्किट थोड़ा बेटर दिखेगा। ओके, अभी आपको सर्किट अच्छा दिख रहा होगा। ओके, तो देख लेते हैं, जो मैंने आपको अभी ये सर्किट बना के दिखाया, ये वही सर्किट है यहाँ पे बना हुआ। देखिए, पता नहीं दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है आपको। ओके, यहाँ पे आप इस तरफ से मोड़ देता हूँ, ये देखो, आपको यहाँ पे तारें दिख रही होंगी, यहाँ पे मेटल का वायर दिख रहा होगा। ऐसे मैंने कई सारे मेटल्स वायर को लगा लगा कर इसके जो जितने भी सारे पॉइंट्स हैं इनको कनेक्ट कर दिया आपस में, यानी कि मैंने ये किया, इन सारे पॉइंट्स को कनेक्ट कर दिया, स्विच के सभी स्विचेस के नीचे वाले हिस्सों को सबको कनेक्ट कर दिया है। ओके, आई होप आपको दिखा, पर नहीं भी दिखा तो आप मेरी बात पे भरोसा कर सकते हैं। आई थिंक दिख रहा होगा, हाँ। ओके, ठीक है, ये हो गया। अब आपको क्या करना है, एलईडी का जो देखिए, एलईडी का जो पॉजिटिव हिस्सा यानी जो लंबी वाली टांग होती है, हाँ, एलईडी की टांगें एक लंबी एक छोटी होती है, मैंने बताया था, उस लंबी टांग को पॉजिटिव की तरफ कनेक्ट करना है। ओके, और नेगेटिव को आप ऐसे कनेक्ट कर दीजिए स्विच से, ठीक है, और इधर रजिस्टर लगा के कनेक्शन पूरा हो गया। तो ये साधारण सा सर्किट है, मैंने उसी को बनाया है यहाँ पर। ओके, तो ये सारे एलईडीज़ को मैं यहाँ से पॉजिटिव रेल से आ, इनके सभी लंबी वाली टांगों पर मैंने कनेक्ट कर दिया है। ओके, और छोटी वाली टांगें स्विच पर जा रही हैं, और फिर वो यहाँ इस तरफ ये रजिस्टर आपको दिख रहा होगा, दिख रहा है क्या? ये रहा रजिस्टर, ये देखिए ये रहा रजिस्टर, और फिर ये रजिस्टर कहाँ कनेक्ट हुआ, इधर कनेक्ट हुआ, ठीक है। और ये इधर से मैंने कर दिया क्योंकि मैं उस समय पावर इधर लगा रहा था, तो आप इधर अब आपको इन रेल्स पे पॉजिटिव और नेगेटिव सप्लाई देनी है, ठीक है। तो अगर ये करूँगा तो ये सर्किट बन गया और मेरा चलेगा। पर मुझे इसमें इंटरेस्ट क्यों है ये बताने के लिए पहले मैं आपको एक दूसरी चीज़ दिखाता हूँ।
मुझे इंटरेस्ट इसमें इसलिए है क्योंकि मैं नंबर्स के बारे में जानना चाहता हूँ, बाइनरी नंबर्स के बारे में। और बाइनरी नंबर्स वो नंबर्स हैं जिन्हें कंप्यूटर्स और इलेक्ट्रॉनिक्स की सर्किट समझते हैं। ओके, तो आम तौर पर जब हम लोग नंबर्स लिख रहे हैं तो हम लोग डेसिमल सिस्टम यूज़ कर सक करते हैं, राइट? डेसिमल सिस्टम, अब ये उल्टा ही रहेगा, मेरे को सीधा करना नहीं आता इसको। तो डेसिमल सिस्टम मतलब क्या? डेसिमल सिस्टम मतलब आपने 10 सिंबल्स बनाए हैं। ओके, आपने एक सिंबल बनाया, ऐसे गोला बना दिया, एक लंबी एक टांग बना दिया, ऐसे सीधा लाइन बना दिया, एक ऐसे कुछ घुमा के ऐसे बना दिया, एक अलग सिंबल बनाया। ओके, ऐसे आपने ढेर सारे सिंबल बनाए और आप आ, गिनते गए कि ज़ीरो है, वन टू थ्री ऐसे गए, छः सात आठ नौ। ओके, आपने नौ सिंबल्स बनाए, पर आपने आगे नया सिंबल नहीं बनाया। आप बना सकते थे, राइट? आप बोल सकते नौ के बाद ये नया सिंबल है दस, ये नया सिंबल है ग्यारह, ऐसे बोल सकते थे। ओके, ये नया सिंबल है बारह, लेकिन ऐसा नहीं किया हम लोगों ने, यहीं पे छोड़ दिया और हमने कहा हम बाकी सारे नंबर्स इन्हीं सिंबल्स को यूज़ करते हुए बनाएंगे, राइट? तो अब हमें क्या करना है, समझना है कि नंबर्स हम लोग नए नंबर्स कैसे लिखते हैं, नौ के बाद नंबर्स कैसे लिखे जाते हैं। उसके लिए मैंने कई सालों पहले ये बनाया था, तो मैंने खोज के निकाला है, तो ये गंदा और पुराना लग रहा होगा देखने में, पर इससे काम हो जाएगा हमारा। देखिए यहाँ पर यहाँ पर ज़ीरो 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 लिखा हुआ है। ओके, इस पर मैंने ढेर सारे नंबर लगा दिए। अगर आप कभी ऑटो में, पुराने ऑटो में बैठे हो तो आपने आ, उनका जो मीटर होता था वो ऐसे ही चलता था। तो आई थिंक आपके लिए ज़ीरो कौन सा होगा, ये होगा, हाँ, ये आपका यूनिट्स डिजिट है, करेक्ट। तो हमें इस इस लाइन पर ध्यान देना है, ये बाकी को भूल जाइए, मान लीजिए ढका हुआ है ऐसे, सिर्फ आपको ये दिख रहा है। ओके, तो अब पहला नंबर ज़ीरो, दूसरा नंबर क्या आएगा, एक, करेक्ट, फिर दो, फिर तीन, सॉरी फिर तीन, यहाँ पे देखना है इस लाइन पे जहाँ पे बाकी ज़ीरो है, फिर चार, फिर पाँच, फिर छः, सात, आठ, नौ। नौ आने के बाद आपके पास नया सिंबल नहीं है दस बोलने के लिए, तो क्या करेंगे, घुमा देंगे इसको, ये ज़ीरो हो गया फिर से, पर आपको दस बोलना था। तो हम क्या कहते हैं कि नेक्स्ट वाले में एक बढ़ा दो, यानी कि इसको एक एक बढ़ा देंगे, इसको इसको एक बढ़ा दिया। अब इसको आप दस बोलते हो, नया नंबर। फिर इसी को बढ़ते रहना है, राइट। हर बार जब भी एक बढ़ाएंगे इसी इसी पहिए पे बढ़ाएंगे। ग्यारह, इस पे ध्यान दीजिए, ये वाले पे, बारह, तेरह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, ओके, उन्नीस आ गया। अब फिर से बीस आने वाला, उन्नीस के बाद वापस वही सिंबल आ रहा है ज़ीरो। तो बताने के लिए कि नया नंबर हुआ है, बना है, आपको इस वाले पहिए पर एक और बढ़ाना है, तो उन्नीस के बाद इसलिए बीस बन गया, ओके। तो यही करते आना है, जब भी ये घूम, पूरा घूम जाएगा एक बार, पूरे दस के दस नंबर इस पर घूम गए, तो आपको ये वाला पहिया बढ़ा देना है, ओके। जब इसमें पूरे हो जाएंगे, जब ये निन्यानवे हो जाएगा, तो जब आप दोबारा घुमाओगे इसको तो इसमें ज़ीरो आ जाएगा, फिर आपको इसको घुमाना चाहिए, पर इसमें भी ज़ीरो आ गया। फिर क्या करेंगे, इस वाले पहिए में एक घुमा देंगे, तो ऐसे सौ बन जाएगा, ओके। तो ये हो गया आपके डेसिमल का तरीका। ठीक यही तरीका हर नंबर सिस्टम के लिए है। अभी हमने क्या किया, दो सॉरी दस अलग अलग सिंबल्स लिए थे। अब हम सिर्फ दो सिंबल्स लेंगे। एक सिंबल लेंगे हम, मान लीजिए एक गोला, और दूसरा सिंबल होगा स्क्वायर, ओके। और हमें सारे नंबर्स अब सिर्फ गोले और स्क्वायर के ज़रिए लिखना है। तो मान लीजिए अब इस पहिए पर दस की जगह, इन पहियों पर दस की जगह सिर्फ दो सिंबल बने हो, एक गोला बना हो और एक स्क्वायर बना हो। गोला छोटा वाला अंक है और स्क्वायर एक बड़ा अंक है, ओके। तो गोला स्क्वायर, गोला स्क्वायर, गोला स्क्वायर, इन तीनों पे लगा दिया। तो सबसे छोटा अंक क्या होगा? सबसे छोटा अंक होगा गोला गोला, ठीक है। फिर अगला अंक क्या होगा? जब मैं इस पहिए को घुमाऊंगा तो इस पर क्या बन, इस पर तो ज़ीरो ही रहेगा, इस पर स्क्वायर आ जाएगा। अगला अंक क्या होगा? जब मैं इस फिर इस पहिए को घुमाऊंगा तो इस पर फिर से गोला आ जाएगा, क्योंकि दो ही अंक बने हुए हैं हर पहिए पे, ओके। तो ये ज़ीरो ज़ीरो हो गया, लेकिन मुझे क्या करना है, इस वाले पहिए को एक बढ़ाना पड़ेगा, तभी अगला नंबर बनेगा, राइट। जैसे हमने इसके लिए किया था डेसिमल नंबर्स के लिए, डेसिमल दशमलव, ओके, नॉट दशमलव, क्या बोलेंगे, एनीवे डेसिमल बोलते हैं उसको, डेसिमल सिस्टम। अच्छा, अब इसमें अगला संख्या संख्या कैसे आएगी? आपको फिर से एक बढ़ाना है। कैसे बढ़ाएंगे इसको? हमेशा इस पहिए पर पहले बढ़ाना है। तो ये क्या बन जाएगा अगला, इसमें क्या होता है, फिर से स्क्वायर, और यहाँ पे स्क्वायर ही था, राइट, इसको कुछ नहीं किया तो ये अगला आ गया।
अब इससे बड़ा संख्या, बड़ी संख्या इस पर नहीं लिखी जाती, नहीं लिखी जा सकती, क्योंकि मुझे अब तीसरा पहिया चाहिए। क्यों चाहिए? जब मैं इसको अगला बढ़ाऊंगा, फिर से गोल घुमाया तो यहाँ पे ज़ीरो आ गया, ठीक है। जब यहाँ पे ज़ीरो आ जाए तो मुझे इसको घुमाना पड़ेगा, इसको घुमाया तो ये भी ज़ीरो हो गया, पर ये तो यही वाला हो गया ना, तो अगला वाला पहिया घुमाना पड़ेगा। तो अगला पहिया भी मान लीजिए लगा हुआ था और उस पर हमेशा ये सर, ये आ, सर्कल बना हुआ था, गोला बना हुआ था, तो अब मुझे इस पर एक घुमाना पड़ेगा और ये स्क्वायर बन जाएगा। ओके, आमतौर पे लोग ऐसे सर्कल और स्क्वायर बनाने की जगह ज़ीरो और वन लिखते हैं। ओके, तो नंबर्स कैसे बन गए? सबसे छोटी संख्या को लिखेंगे ज़ीरो ज़ीरो, और ये सिस्टम को बोला जाता है बाइनरी। बाइनरी बाइनरी मतलब दो, आ, सिर्फ दो आ, संख्याओं से बनने वाला नंबर सिस्टम। तो ये वाला हो गया आपका ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, ये क्या हो गया, एक बढ़ाया वन, ये वही का वही रहा। फिर इसको बढ़ाया, लेकिन इसको जब पहिया घुमाया इसको तो इस पर दो ही अंक थे तो ये फिर से ज़ीरो बन गया, तो मैंने इसको एक बढ़ा दिया। ओके, फिर इसमें क्या हो गया, फिर एक बढ़ाया, कोई दिक्कत नहीं है। फिर इसको जब बढ़ाया तो क्या हुआ, ज़ीरो, इसको बढ़ाना पड़ेगा पर ये भी ज़ीरो दे देगा, फिर इसको बढ़ाएंगे तो वन, तो आपके ये बन गया, राइट। तो ये नंबर सिस्टम है, this is zero, this is one, two, three, four. तो बाइनरी में आपके नंबर्स ऐसे लिखे जाते हैं, ठीक है। अब उसी बाइनरी नंबर को दिखाने के लिए असल में आ, थोड़ा खेलने में मज़ा आएगा इसलिए बनाया है, और उसी सहारे हम सीख भी जाएंगे। तो अब मैं वही binary number system, binary numbers को इन आठ एलईडीज़ पर दिखा दिखा रहा हूँ, ठीक है। अब चाहे आप इसको आम, आम, ये गोला और स्क्वायर बोलो, चाहे ज़ीरो वन बोलो, चाहे एलईडी ऑफ एलईडी ऑन बोलो। आप ज़ीरो इस इस ज़ीरो को बोल दो एलईडी ऑफ को मैं ज़ीरो बोलूँगा, जब एलईडी जल रही है तो उसको वन बोलूँगा। कैसे भी बोल लो नंबर सिस्टम आप, क्योंकि सिर्फ दो अलग अलग सिंबल्स चाहिए, हम लोग इस एलईडी पे वो नंबर्स लिख सकते हैं। ओके, तो ये रहा मेरा बैटरी, और इसको मैं पॉजिटिव रेल में लगा लेता हूँ और इसको नेगेटिव रेल में लगा, यहाँ लगा देते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ओके, नाउ देखते हैं। वन, अब ये क्या है? ज़ीरो, इसको बढ़ा दिया वन। तो पहला नंबर क्या था? जब सारी एलईडीज बुझी हुई थी। ओके, ये हो गया ज़ीरो, सब पर ज़ीरो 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 मान लीजिए लिखा हुआ है। हम्म, जब एलईडी जलेगी तो मैं उसको बोलूँगा वन। तो मैंने इसको अब इसको बढ़ाया एक, तो ये बन गया वन। करेक्ट, उल्टा दिख रहा है क्या? ओके, मैं इसको अपनी तरफ घुमा लेता हूँ तो ना मैं कंफ्यूज हो रहा हूँ उल्टा बनाने की वजह से। ओके, अब ये ठीक रहेगा। इसको भी यहाँ लगा लेते हैं और इसको यहाँ लगा लेते हैं। ओके, अब आपके लिए उल्टा हो जाएगा, पर कम से कम मुझे बताने में सुविधा होगी। हम्म, अब आपको उल्टा दिख रहा होगा। तो एनीवे ये वन, ठीक है। अब ये वन हो गया, अब टू कैसे होगा? क्या मैं इसको बढ़ा दूं? नहीं, इसको नीचे करना है। ओके, जब इसको मैं दोबारा घुमाता हूं तो ये क्या हो गया? जब इसको दोबारा घुमाया तो ये हो गया ज़ीरो। ओके, पर मुझे इसको बढ़ाना पड़ेगा। ओके, एक्चुअली मैं उल्टा कर रहा हूँ, मुझे इधर से करना चाहिए था। मेरे, मेरे लिए ये वाला आ, सबसे छोटा आ, संख्या इस तरफ से है, राइट? तो उधर से दबाना चाहिए था। तो ज़ीरो है इस समय सब कुछ, कुछ लूज़ हो गया बीच में, क्या हुआ? लेट्स सी, इधर जल रहा है, इधर भी जल रहा है, तो इधर क्यों नहीं जल रहा? ये हो सकता है गड़बड़। ओके, इसमें से एलईडी गायब है। एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक एलईडी इसमें नहीं है। ओके, देखते हैं ये वाला काम करता है क्या, हो सकता है इसका रंग अलग हो। ओके, ये वाला वाइट है। रुकिए मैं इसको ठीक कर लेता हूँ।
परफेक्ट ओके नाउ ये हो गया वन ठीक है? अब मुझे इसको बढ़ाना है, क्या करूँगा? इसको नी, इसको वापस घुमाया तो नीचे हो गया, इसको बढ़ा दिया। टू जब टू पे आया तो सिर्फ़ एक एलईडी जल रही और ये वाली है, ठीक है? अब थ्री कैसे होगा? इसको बढ़ा देंगे। अब थ्री हो गया, दोनों जल रही हैं। फोर कैसे होगा? इसको नीचे, इसको बढ़ाया तो ये ज़ीरो हो गया, ओके? इसको बढ़ाया, अब इसको बढ़ाना पड़ेगा, इसको बढ़ाया तो ये ज़ीरो हो गया, इसलिए मुझे अब तीसरे पहिए पे बढ़ाना पड़ेगा। अब देखिए नंबर है फोर, और फोर नंबर पर सिर्फ़ एक अगेन, ये सिर्फ़ एक ही एलईडी जल रही है, ओके? ये।